किश्री मंडी शुडू, बरसों बाद अब तुलाई भी किश्री मंडी में ही होगी, जाम से मिलेगी जनता को राहत जी हाँ, करोना संक्रमन के चलते, देश में 40 दिन का लॉकडाउन चल रहा है, भारत देश किश्री प्रिदान देश है, ऐसे में देश का आर्थिक पईया किश्री पर ही आधारित रहता है इसलिए किसानों की उपज सुगमता से बिग जाए और प्रिशासन के दिसा निर्देशों का पालन हूँ, इसलिए नवीन मंडी प्रांगण में किश्रकों की चना मसूर सोयवीन तेवडा की नीलामी की जाएगी साथ ही नगर में कुरोना संक्रमन को ध्यान में रखते हुए नमीन मंडी में किर्शकों की नीलाम की गई फसल की तौल एवं भुकतान भी किया जाएगा इस निर्ने से नगर की जनता को जाम से राहत मिलेगी इस विशय में अनाज तिलहन व्यापार संक्य अध्यक्ष शिप्षरेंट सिंग रगवनशी ने बताया कि प्रिशासन के दिशा निर्देसों के आधार पर एवं करसकों को कोई असुबदा ना हो इसलिए आज से नीलामी शुरू ही है इस विशय में किसी उपजबड़ी समीती के सचिप अरविंद तामरकार का कहना है कि सोशल डिस्टेंस को ध्यान में रखते हुए नीलामी शुरू की गई है तौल के विशय में सचिप ने कहा है कि अभी ये आस्थाई विवस्ता शुरू की है संकर्मण को देखती हुए अभी व्यापारियों की दुकान का निर्मान नहीं हुआ है लेकिन अगली फसल से यहां इस्थाई विवस्ता की जाएगी विदीशा से इंडिया खवर लाइव के लिए एलन चोवी की एक रिपोर्ट परिसासन के सहोग से और हमने निलामी चालू की है जो भी आगे दिक्कत आएंगी उसमें परिसासन के साथ कर्साकों के साथ बैठकर उनमें संसोधन किये जाएगा ब्यापारी हमेशा तत पर है किर्सक की उसकी समस्या के लिए आज से शुरुआत किया हो सकता है थोड़ी परिसानी आए उनको जो नीलामी चबूतरे हैं उनको अपने दे दिये हैं वो अपने फ्लेक्स लगाएंगे तो लाई करेंगे अभी आएस्थाई ववस्ता है चूंकि उनके अभी गो डाउन बने आज भी नहीं बने हैं इसलिए ये से बारस के समाज से नकलने के लिए ववस्ता की गई है साशन द्वारा कि किष्णानों को उचेत मूल मिल सके काफी ब्यापारियों द्वारा ये बताया गया है कि हम बहुत जल्ली ही अपने नर्माण चालू कर रहे हैं ताकि खरीब सी जन में सोयवीन के सी जन में यहीं निलामी हो सके यहीं तौल हो सके यहीं भबतान हो सके